नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्पी शुकला और आप देख रहे हैं बोल्ट स्काई हम सभी जानते हैं कि वजन कम करना या मोटापा कम करना आसान काम नहीं है मोटापा घटाने और वजन कम करने के लिए आपको बहुत ही मुश्कल डाइट, हेल्दी बैलन्स डाइट, वरक आउट जैसे योगा वगेरा करने बढ़ते हैं कुछ लोग वजन कम करने के लिए काफी मुश्कल डाइट फॉलू करते हैं वजन कम करना होल या फिर आपका टारगेट मोटापा घटाने का है तो इसे हेल्दी तरीके से पूरा करें सरदियों में आने वाले कई सबजियां लोग कैलरी की होती हैं और साथ ही साथ फाट बर्निंग में भी साहिक होती हैं तो चलिए हम बताते हैं आपको सेहत मन तरीके से वजन कम करने के नाचरो लुपाए या यू कहें कि वजन घटाने के घरे लून उसके आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं तीन लोग कैलरी जूस के बारे में जिन से आप वजन आसानी से घटा पाएंगे वजन कम करने और मुटापा घटाने के लिए टमाटर का जूस काफी फाइदे मंद है जैसा कि हम जानते हैं कि इसे खाने के बहुत फाइदे हैं इसे सलात की तरह खाएं या फिर ऐसे ही कभी भी उठा कर खा लें इसमें मौजूद आंटी ऑक्सिदेंट आपको कई बिमारियों से बचाते हैं तमाटर में विटामिन A, B, C और K, पुटाशियम, मैगनीशियम और फोसफोरस से भरपूर तमाटर सेहत के लिए बहुत फाइदे मंद है ये पेट और दिल को हेल्दी रखने में मदद करता है और कैंसर कोशिकाओं को भी मारता है सेहत के इन फायदों के अलावा टमाटर आपकी खुबसूरती बढ़ाने में भी मदद करता है इसका सही तरीके से इस्तमाल आपकी स्किन को ग्लोइंग और जवाब बनाये रख सकता है एक्सपर्ट्स के मताबिक 100 ग्राम टमाटर में 18 क्यालरी होती है तो आप समझ सकते हैं कि गुडों से भरा टमाटर आपकी डायट के लिए कितना फायतिमन साबित होगा खास कर तब जब आप वजन कम करना चाह रहे हो मोटापा घटाना है तो गाजर का जूस अपनी डायट में शामिल कर सकते हैं अमेरिकन स्टेट्स डिपार्टमेंट ओफ एगरिकल्चर के अनुसार हर 100 ग्राम गाजर में 40 क्यालरी होती हैं और 3 ग्राम फाइबर तो साफ है गाजर का जूस अपने आहार में शामिल कर आप मोटापा भगाने का अपना टार्गेट पूरा कर सकते हैं तो आपका टार्गेट ये होना चाहिए कि आप अपने आहार में रोज दो गाजर इस्तमाल करें आप इसे सलाद में या खाने में किसी ही तरह इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसका जूस बना कर पीते हैं तो आपको मोटापा दूर करने में मदद मिलेगी मोटापत दूर करने के लिए सेब का जूस भी काफी फाइदेमंद है सेब के फाइदों के बारे में कौन नहीं जानता वो कहते हैं ना रोज एक सेब खाकर आप खुद को डॉक्टर से दूर रख सकते हैं एक्सपर्ट की माने तो 100 ग्राम सेब में बस 50 क्यालरी होती हैं तो जरा सोचिए ये लोग क्यालरी फ्रूट वजन कम करने में आपकी कितनी मदद कर सकता है और हाँ साथ ही साथ ये आपकी पूरी सिहत के लिए भी अच्छा सावित होगा तो सोचना क्या आज से ही ट्राय करें ये नए आहार और फर्क देखें अपने एक्सपीरिंस को हमसे शेयर करना ना भूले और इस बात का ध्यान रखें कि आप आहार में कोई भी बदलाफ करने से पहले अपने डॉक्टर से सलहा जरूर लें इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़ते ही हमारे साथ